आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम गोल्डन चाय की recipe जिसे पी के दिल दिमाग दोनों खुल जाने वाले हैं। तो सबसे पहले गैस पर कोई भी एक बर्तन चढ़ा लेंगे और इसमें डाल देंगे हम एक गिलास दूध। मैं यहाँ पे दो कप चाय बना के तैयार कर रही हूँ तो इसके लिए मैंने एक गिलास दूध ले लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे चाय पत्ती। तो जो भी चाय पत्ती आप घर में यूज़ करते हैं वो आप इसमें डाल दीजिए लगभग आधा चम्मच के करीब। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मीठे के लिए चीनी। तो जितना मीठा आप पीना चाहें, मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाली है। अगर आप कम मीठा आप पीते हैं तो कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर पीता पीना चाहते हैं तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अभी चाय के टेस्ट को चार चाँद लगाने के लिए इसमें डालते हैं कुछ स्पेशल चीज़ें। तो इसमें है अदरक, एक इंच के करीब अदरक का टुकड़ा, इसी के साथ में एक इलायची, दो लौंग ले लिए हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे तुलसी। तो तुलसी इजीली घरों में होती है तो आप तोड़ के और ला सकते हैं, एकदम फ्रेश पत्ते हैं तुलसी के, सात से आठ फ्रेश पत्ते तुलसी के डाल दिए। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी पुदीना। तो पुदीना वैसे तो मार्केट में मिल जाता है या फिर आप गमले में भी इसे उगा सकते हैं ताकि जब भी आपको इस तरह की चाय पीने का मन करे आप तोड़ के डाल सके। अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से कूट लेना है। आपको पता ही होगा कि ये सब चीज़ें हमारी हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। अभी जैसे कि बारिश आ रही है हमारे यहाँ तो काफ़ी ठंडा मौसम हो रहा है, साथ ही साथ अभी सर्दियाँ भी आने वाली है। तो जब भी आप चाय बनाएं तो ये सब चीज़ें ज़रूर से डालें, क्योंकि अगर ये सब चीज़ें डालते हैं तो हमें सर्दी जुकाम वगैरह नहीं होता है, हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी सही रहता है। और इसका टेस्ट भी बहुत गज़ब का आता है। एक बार आप सेम वे में ज़रूर ट्राई करना, आपको काफ़ी अच्छी, मतलब जो नॉर्मल आप घर में चाय बनाते होंगे ना वो चाय आप भूल जाने वाले होंगे। तो अभी देख सकते हैं चाय में अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अभी मैंने इसमें डाल दिया है ये जो हमने सब कूट के रखा था वो सारा इसमें ऐड कर दिया है। जब अच्छे से बॉयल आ जाए तभी डालना है, कभी-कभी अदरक की वजह से जो है चाय फट जाती है। तो जब अच्छे से बॉयल आने के बाद हम डालते हैं तो गैस की फ्लेम को अभी मीडियम टू लो पे कर देंगे और थोड़ी देर इसे अच्छे से जो है उबलने देंगे। जो ये वाइट वाइट झाग ऊपर दिख रहा है ना, ये सब खत्म हो जाने चाहिए, तभी हमारी गोल्डन चाय जो है बनके तैयार होगी। और जो जो चीज़ें हमने इसमें डाली ना उन सब का फ्लेवर इसके अंदर अच्छे से आ पाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं वाइट वाइट झाग लगभग सारे ख़त्म हो गए हैं और जो है चाय का कलर भी आप देख के समझ पा रहे होंगे कि एकदम गोल्डन मस्त चाय जो है बनके तैयार हो गई है। तो अभी हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चाय को छान लेंगे। तो अब चाय रेडी है। तो अभी हम इसको, मैं इसको छान लूँगी लोटे के अंदर और फिर बाद में हम इस तरह से ऊपर से डालेंगे ताकि एकदम है ना चाय मस्त लगती है। आप चाहें तो चाय को दो तीन बार इस तरह से फेंट भी सकते हैं ताकि और मस्त लगे। और इसके साथ कोई भी स्नैक्स वगैरह खा सकते हैं आप, बहुत ही गजब का स्वाद लगता है। तो हमें तो यूँ ही पसंद है, आपको भी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।